हेलो बच्चों।
अजीब दास्तां है ये, कहाँ शुरू कहाँ ख़त्म। कैसे हो बच्चों आप सब? आज का लेक्चर बड़ा ज़रूरी है, जिस चैप्टर का आप सभी को बहुत ज़्यादा इंतज़ार था, पीरियोडिक classification of elements. आज हम पीरियोडिक classification of elements को शुरू करने वाले हैं। घबराइएगा मत, ये मत सोचिए अरे कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स कहाँ गया, वो भी आपके साथ ही है बच्चों। उसकी एक्स्ट्रा क्लास लेकर मैं आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करवाऊंगी जो एग्जामिनेशंस में नहीं आ रहे हैं, वो कॉन्सेप्ट्स भी आपके क्लियर कर दिए जाएंगे। You need not worry at all, because exams के लिए, प्री बोर्ड्स के लिए पीरियोडिक classification of elements करना ज़रूरी है। So now let's start today periodic classification of elements. आपको मैं पहले ही बता दूं, ये चैप्टर आसान नहीं है। सो स्टूडेंट्स, इस चैप्टर की शुरुआत करनी है class 10th के साइंस का बड़ा ही ज़रूरी चैप्टर है ये पीरियोडिक classification of elements. बहुत ज़रूरी, बहुत ही आवश्यक। पता है ये क्यों है? क्योंकि क्लास ट्वेल्थ में जाकर आप पीरियोडिक प्रॉपर्टीज भी सीखोगे, तो ये हमारे क्लास ट्वेल्थ का बेस बनने वाला है। It is going to be one of the most important chapters. So for class twelfth you are preparing right now. और एक्चुअल में देखा जाए तो हम class 10th के board examination point of view में भी इस चैप्टर की अहमियत को समझते हुए, इसे जानते हुए हम ये करने वाले हैं कि इस चैप्टर की डिटेलिंग पे काम करेंगे। हर बारी की जो एग्जाम में पूछी जाएगी उसके लिए आपको तैयार होना होगा बच्चों। So periodic classification of elements, इस चैप्टर को डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले आपको ये माइंडसेट लाना होगा कि मुझे इस चैप्टर में जो बहुत सारे एलिमेंट्स की इन्वॉल्वमेंट है, क्या है बच्चों? एलिमेंट्स। एलिमेंट्स क्या होते हैं ऑलरेडी आपको बता रखा है, यंगर क्लासेस में भी आपने सीखा होगा। Similar kind of atoms combine to form elements. तो इन्हीं एलिमेंट्स की प्लेसमेंट को ही, इन एलिमेंट्स की अरेंजमेंट को ही कहते हैं हम पीरियोडिक classification of elements. बच्चों, मैंने ऑलरेडी क्रिसमस के नाम पे जो गिफ्ट पे आपको periodic table सिखाया था, तब आपको बेसिक इंट्रोडक्शन भी दिया था। So for now in today's class you need to understand that elements are arranged. क्या हो रहा है यहाँ पर? एलिमेंट्स को अरेंज किया जा रहा है। कितने एलिमेंट्स हैं, कैसे अरेंज किए, किसने अरेंज किए, क्यों अरेंज किए, किस तरीके से अरेंज किए, इन सभी सवालों के जवाब आज हमें ढूंढने होंगे। सो, क्या आप तैयार हैं पीरियोडिक classification की दुनिया में प्रवेश करने के लिए बच्चों? चलिए फिर शुरुआत करते हैं। और जैसे कि मैंने आपको कहा, सबसे पहले इस चैप्टर का बेस है एलिमेंट्स। इन एलिमेंट्स के साथ ही खेला जा रहा है यहाँ पर। ओके, सो एलिमेंट्स को क्लासिफाई हमें करना है। एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने के अलग अलग different different people, different different scientist gave their best and put their efforts to understand what exactly is happening. So बच्चों चलिए फिर शुरुआत करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि एलिमेंट्स को क्लासिफाई करने की कोशिश कैसे की गई। First what was the attempt which was done for classification of elements. बहुत ही यंगर क्लासेस से आप ये सीख ही रहे हो कि एलिमेंट्स को हम क्लासिफाई करेंगे किस बेसिस पे करेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टीज या फिर chemical properties. We are going to classify them on based on their properties. तो प्रॉपर्टीज के बिहाफ पे हम उन्हें क्लासिफाई करेंगे। तो साइंटिस्ट ने भी यही काम करना शुरू किया और उनकी अलग-अलग प्रयत्नों से अलग-अलग अटेम्प्ट्स किए गए बच्चों। ओके, सो नाउ ये बात जान लीजिए, नाइनटीन सेंचुरी के पहले, before the nineteen century only a few elements were known. बहुत ज़्यादा एलिमेंट्स की जानकारी नहीं थी। बहुत बाद में जाकर नए नए एलिमेंट्स और बहुत सारे एलिमेंट्स ढूंढे गए। नाइनटीन सेंचुरी के पहले तक एलिमेंट्स काफ़ी कम थे जो जानकारी में थे हमारे, ठीक है। So these elements could be easily studied individually. इतने कम थे तो उनके बारे में जानकारी आसानी से पाई जा सकती थी, स्टडीज आराम से इंडिविजुअली उन एलिमेंट्स पे की जा सकती थी। बट क्या हुआ फिर, जैसे जैसे वक्त बीतता गया नए नए एलिमेंट्स आते चले गए। सो ये जब नए एलिमेंट्स डिस्कवर हुए तो लोगों की चिंता बढ़ी, अब कैसे पढ़ें इनको, कैसे समझें इनके बारे में, what should we exactly do for it. फिर उन्होंने ये डिसाइड किया कि हम इन एलिमेंट्स को क्लासिफाई कर देंगे, कैसे, based on their physical properties and chemical properties हम प्रॉपरली उन्हें क्लासिफाई करेंगे। बहुत ज़रूरी हो गया था ये, ताकि पता चल सके इन एलिमेंट्स को कैसे अरेंज किया जाए, कैसे क्लासिफाई किया जाए। Is it clear students? ये बात आप समझ गए हो, there is no confusion in it. Elements को क्लासिफाई करने की बहुत सारी कोशिशें की गई। नाइनटीन सेंचुरी से पहले कम एलिमेंट्स थे, बाद में जैसे जैसे नए एलिमेंट्स आते चले गए, फिर एलिमेंट्स की डिस्कवरी जैसे बढ़ती चली गई, इंडिविजुअली उनको पढ़ना नामुमकिन हो गया। So hence it became necessary to classify the elements and arrange them in a regular manner. एक तरीके से प्रॉपरली सही तरीके से सेट करना ज़रूरी था इन एलिमेंट्स को। वैसे ही जैसे आप अपने कपड़े अलमारी में सेट करते हो, जब थोड़े कपड़े होते तो कोई दिक्कत नहीं होती, बट जब बढ़ने लगेंगे तो ठीक से रैक्स में अरेंज करने पड़ेंगे ना, वही काम यहाँ पर भी किया गया है बच्चों। ओके, सो अलग-अलग तरीके ढूंढे गए, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग तरीके से इन एलिमेंट्स को क्लासिफाई किया। तो सबसे पहले सभी ने जो फिजिकल प्रॉपर्टीज को लेते हुए, केमिकल प्रॉपर्टीज को कंसिडर करते हुए, जो सिमिलर होंगे ना, उनको एक में असाइन कर दिया। क्लियर है बच्चों, किसके बेसिस पे? उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज और केमिकल प्रॉपर्टीज। क्या बच्चों आप जानते हो फिजिकल प्रॉपर्टीज क्या है, केमिकल प्रॉपर्टीज क्या है? सभी जानते होंगे ना?
बच्चों, फिजिकल प्रॉपर्टीज मतलब साइज, शेप, कलर, बहुत सारी प्रॉपर्टीज है। ऑलरेडी आपने फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज में सारी चीजें समझ रखी है, हाँ या ना? केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी, उसकी केमिकल कॉम्पोजिशन होगी, हाँ या ना? सो बच्चों, अब हमें ये समझना है कि इन एलिमेंट्स को फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज के बेस पे कैसे क्लासिफाई किया गया। तो सबसे पहला जो अर्लियर अटेम्प्ट्स थे उसमें पहला काम पता है क्या था? शुरुआत के जो अटेम्प्ट्स थे उस classification में उन्होंने जो क्लासिफाई किया वो था मेटल्स एंड नॉन मेटल्स। कुछ याद आया? क्लास एट्थ में भी पढ़ रखा है आपने metals and non metals. So सबसे अर्लियर जो था, अर्लियर अटेम्प्ट में सबसे पहले जो classification हुआ था depending on physical and chemical properties, वो कुछ नहीं था बल्कि मेटल्स और नॉन मेटल्स था। ओके, मेटल्स की प्रॉपर्टीज अलग थी, नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टीज अलग। ये पहला classification जो किया गया था। Is it clear student? This method of classification failed because देखो ज्यादातर एलिमेंट्स ना मेटल्स की कैटेगरी में आते चले जा रहे थे। ओके, सो फिर क्या किया गया? classification को और बेटर वे में कैसे किया? मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में क्लासीफाई तो कर दिया, बट लगा यार कुछ और कोशिश करनी चाहिए, किसी और तरीके से हमें ढूंढ कर समझ कर classification को करना होगा। ओके, आपने class 10th में मेटल्स एंड नॉन मेटल्स भी पढ़ लिया है, याद है ना? तो अभी आप समझ गए होंगे कि एलिमेंट्स को सबसे जो पहले क्लासिफाई किया गया था that was on the base of metals and non metals. जैसे जैसे class 9th की साइंस आगे बढ़ रही है वैसे ही यहाँ पर मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के आगे भी कुछ चीज़ें हैं जो हमें देखनी है और भी अलग-अलग तरीके के classifications हैं जो हमें समझने हैं। सो, अब आप समझ गए हो, एक बैकग्राउंड, एक हिस्ट्री पता चल गई है। अब हम बात करेंगे, अर्लियर अटेम्प्ट तो समझ आ गया, फिर आगे क्या हुआ, कहानी के अगले पहलू पर चलते हैं। एक नया मोड़ आया है यहाँ पर। पहले मोड़ पर अर्लियर अटेम्प्ट्स को जान लिया, अब अगले मोड़ पर हम जानेंगे those attempts which were done by scientists to classify elements in a more systematic way और प्रॉपरली और सिस्टमैटिक वे में क्लासिफाई करने की कोशिश की गई एलिमेंट्स को। सो, ये classification of elements में बच्चों ध्यान से एक बात समझ लीजिए, अब जो मैं बताने वाली हूँ एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में है बड़ा जरूरी। ओके, एक एक करके एक एक चीज को अपने को समझना होगा, थोड़ा सा थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट है। ओके, याद करना पड़ेगा कि कैसे हुआ, क्या हुआ, किस आदमी ने क्या काम किया। ओके, जैसे बच्चों मेरा नाम पूजा है, आपको किसने रखा, कब रखा, क्यों रखा, इससे कोई लेना देना नहीं है, मेरा नाम आपको याद रखना है। सिमिलरली ये साइंटिस्ट हैं, इन्होंने कुछ अलग-अलग अटेम्प्ट्स किए हैं, उन सभी अटेम्प्ट्स को हमें समझना होगा और उन्हें याद भी करना होगा। सो, क्योंकि ये थियोरेटिकल चैप्टर है, थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है, बट चिंता मत कीजिए, डरने की क्या बात जब पूजा मैम है साथ, है ना बच्चों। चलिए फिर जल्दी से मस्ती के साथ quickly let's find out the attempts which were done by different different scientist. So पहले जिस अटेम्प्ट की हम बात करेंगे वो होगा डोबर्नियर ट्रायड्स। ये नाम डोबर्नियर याद रखना होगा। periodic table जो अपने अंतिम मुकाम पर पहुंचा है वो ऐसे ही नहीं पहुंचा, बहुत सारे लोगों ने मेहनत की है और डोबर्नियर एक बहुत बड़ा नाम है उन्हीं में। ओके, डोबर्नियर के बाद बारी आई न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स की। किसकी बारी आई? न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स। तो ये दो नाम डोबर्नियर के लॉ ऑफ ट्रायड्स हैं और हमारे न्यूलैंड्स के लॉ ऑफ ऑक्टेव्स होंगे। क्लियर स्टूडेंट्स? चिंता मत कीजिए, डिटेल में इनको समझेंगे। पहले नाम जान लेते हैं और फिर अगला नाम आया मेंडलीव्स periodic table. क्या नाम था बच्चों? मेंडलीव्स periodic table. और फिर फाइनली जिस periodic table को हम सभी सीखते आ रहे हैं, मॉडर्न periodic table. आज के लेक्चर में हम ये जो शुरुआत के ये जो तीनों हैं, Dobereiner's triads, Newlands law of octaves और मेंडलीव्स periodic table सीखने वाले हैं। क्लियर? मॉडर्न periodic table के लिए अगला लेक्चर आएगा, ठीक है? सो अब आप समझ गए हो कि बेसिकली एलिमेंट्स के classification का इंट्रोडक्शन हमने जाना, पहले उनको मेटल्स एंड नॉन मेटल्स में क्लासीफाई किया गया था, ये हमने जाना, और फिर फिजिकल केमिकल प्रॉपर्टी से बात नहीं बनी, और भी कोशिशें की गई और उन कोशिशों में ये तीन नाम हमें अभी के लिए याद रखने होंगे, डोबर्नियर, न्यूलैंड और मेंडलीफ। इनके बारे में डिटेल में जानते हैं, इनके काम को समझते हैं। तो चलिए बिना ज्यादा वक्त गवाए शुरुआत करते हैं डोबर्नियर ट्रायड से। ट्रायड क्यों बोल रहे हैं मैम, ये कौन था, क्या किया इसने, चलिए बता देती हूँ। डोबर्नियर ट्रायड्स में जो चीजें हमें याद रखनी है गौर से सुनिएगा। सबसे पहले कब हुआ ये काम, कब? 1817। किसने किया? डोबर्नियर ने किया। डोबर्नियर का पूरा नाम जोहन वॉल्फगैंग डोबर्नियर। आप सिर्फ डोबर्नियर उसका सरनेम याद रख सकते हो और अपना काम बन जाएगा, you need not worry at all. Okay, Dobereiner था कौन? वो जर्मनी से था, एक जर्मन केमिस्ट था। ओके, कब हुआ, किसने किया, वो कहाँ से था, ये तीनों सवाल क्लियर है। 1817 में डोबर्नियर एक जर्मन केमिस्ट था जिसने क्या किया, he tried to arrange the elements within similar properties into groups. उसने ये सोचा जिसकी प्रॉपर्टी सिमिलर होगी ना, मैं उसको ग्रुप्स में अरेंज करता चला जाऊंगा। क्लियर? अब जब ये बात समझ चुके हैं तो फिर कैसे किया, प्रॉपर्टीज को कैसे डिसाइड किया, बता देती हूँ। He identified groups having 3 elements each. उन्होंने उनके ग्रुप में कितने लोग थे? तीन, थ्री एलिमेंट्स थे। जैसे क्लासरूम में एक बेंच पे तीन बच्चे बैठते हैं, वैसे ही डोबर्नियर ने एक ग्रुप में तीन एलिमेंट्स ले लिए। क्लियर है ये बात? कितने एलिमेंट्स ले लिए? तीन। Called, he called these groups as triads. क्या नाम दिया? ट्रायड नाम दे दिया। सिंगल, ड्यूप्लेट, थ्री होते हैं तो बच्चों ट्रायड कहते हैं। क्या नाम दिया इसने? ट्रायड। याद रहेगा। डोबर्नियर ने 1817 में ये एक जर्मन केमिस्ट था, उन्होंने क्या किया, एलिमेंट्स को अरेंज करने की कोशिश की ग्रुप्स में। क्लियर है? एक ग्रुप में कितने थे एलिमेंट्स? तीन थे। अभी तक ये बात क्लियर है, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। चलिए बहुत बढ़िया। तो अगर हम ये समझ चुके हैं तो डोबर्नियर ने किस तरीके से सोचा, किस चीज़ के बेसिस पे classification किया, ये बता देना ज़रूरी है। According to Dobereiner's law of triads, Dobereiner law of triad क्या है बच्चों, क्या कहने की कोशिश कर रहा है, बहुत ज़रूरी है ये। ओके, ध्यान से समझिए क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं ये। If the elements having similar chemical properties are arranged in the sets of three elements, तीन एलिमेंट उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज सिमिलर है, ठीक है, क्या होगा फिर, कैसे अरेंज करें उनको? इंक्रीजिंग ऑर्डर में। कैसे करेंगे? इंक्रीजिंग ऑर्डर। किस चीज का इंक्रीजिंग ऑर्डर भाई? एटॉमिक वेट्स का। किसका बच्चों? एटॉमिक वेट्स के इंक्रीजिंग ऑर्डर में इन्हें अरेंज कर दिया जाएगा। देखो क्लास में हाइट वाइज आपको खड़ा करते हैं, सेम चीज यहाँ हो रही है, इनको इंक्रीजिंग ऑर्डर में खड़ा कर दिया है एटॉमिक वेट के हिसाब से। किसके हिसाब से? एटॉमिक वेट के हिसाब से। जब अरेंज किया तो क्या हुआ, जो बीच का एलिमेंट है, the atomic weight of the middle element was nearly the mean of the atomic weights of the other two elements. कुछ समझ आया? मैथ्स में मीन मीडियन मोड सीखा होगा आपने, आया ना? और बच्चों आप ये भी जानते हो मीन मतलब is nothing but average, right? So जब एवरेज निकाला जाएगा पहले और दूसरे एलिमेंट्स का, तो जो वैल्यू निकलेगी ना वो उस बीच वाले एलिमेंट की, सेकंड एलिमेंट की एटॉमिक मास की निकलेगी। ये बात आप समझ गए हो? सिंपल बच्चों, A plus C by two is equal, is equal to B. Okay, ये बात यहाँ कहने की कोशिश की जा रही है। I hope there is no confusion in this. Okay, ये लाइन समझिए, the atomic weight of the middle element is nearly the mean of the atomic weights of the other two elements. ये बात समझे कि नहीं? ए बी सी तीन एलिमेंट है। ओके, तीनों के एटॉमिक वेट्स हमें पता है। क्या पता है? एटॉमिक वेट्स हमें पता है। तो जब हम पहले और दूसरे का एटॉमिक वेट ऐड करके बाई टू करेंगे, एवरेज फाइंड करेंगे, मीन फाइंड करेंगे, जो वैल्यू आएगा वो आएगा एटॉमिक वेट ऑफ बी। अब आप बोलोगे मैम अच्छा एग्जाम्पल बताओ कैसे किया डोबर्नियर ने, अभी बता देते हैं बच्चों। डोबर्नियर ने देखो तीन सेट बनाए, कितने? तीन। Remember this thing, examination point of view में भी जरूरी है। Lithium, sodium, potassium, calcium, strontium, barium, chlorine, bromine, iodine, इन सभी के साथ यही हुआ है बच्चों। Okay, once again, calcium, strontium, barium, lithium, sodium, potassium and chlorine, bromine and iodine. इन सभी के बच्चों आपको ये समझना होगा कि ये सभी ट्रायड्स हैं। कितने ट्रायड्स बताए मैंने आपको? तीन ट्रायड्स। तीनों में पता है क्या होगा, मैं आपको चेक करके दिखा देती हूँ। देखिए लिथियम का एटॉमिक मास सेवन है, पोटेशियम का thirty nine, seven plus thirty nine by two. अगर हम फाइंड आउट करेंगे ना बच्चों, देखो 46 बाई टू कितना है? 23। 23 देखो, अरे सोडियम का 23। समझ में आ रहा है आपको ये कैसे हुआ है? सिमिलरली ये तीनों ट्रायड्स हुए हैं बच्चों। ओके, देखिए atomic mass of strontium find किया गया, atomic mass of sodium find किया गया, atomic mass of bromine find किया, सेम यही काम किया, सिर्फ एवरेज निकाल लिया, मीन फाइंड आउट कर लिया और हमें पता चल गया। ठीक है, अब डोबर्नियर्स ट्रायड्स क्लियर है। I hope there is no confusion at all. So Dobereiner's triad का तरीका बढ़िया था, उसने ग्रुप ले लिए, एक ग्रुप में तीन एलिमेंट ले लिए, पहले और तीसरे एलिमेंट का जब हम एवरेज एटॉमिक मास का निकाले तो बीच वाले का एटॉमिक मास बन गया। बहुत बढ़िया सेटिंग चल रही थी डोबर्नियर की, बढ़िया तीन ट्रायड भी आ गए थे। फिर एक चीज़ हुई जो हमें पता होनी चाहिए और वो ये है बच्चों, ये एक बहुत बड़ा अचीवमेंट माना गया। क्यों माना गया अचीवमेंट? क्योंकि इस classification की मेन अचीवमेंट ये थी, they recognized the relationship between properties of elements and their atomic masses. एक रिलेशनशिप बना। क्या रिलेशनशिप बना? किन के बीच में बना? एलिमेंट्स की properties, properties of elements and atomic masses, properties of elements और एटॉमिक मासेस में रिलेशनशिप बना। बना कि नहीं? साफ नजर आ रहा है अपने को, हाँ है ना? पर इससे बात नहीं बनी, गड़बड़ हो गई। क्या गड़बड़ हुई बताऊं? चलिए गड़बड़ भी जान लेते हैं। डोबर्नियर्स ट्रायड में क्या हुई गड़बड़? ये हुई बहुत बड़ी, जो कि वो ये थी, जो सारे एलिमेंट्स उस टाइम पे नोन थे ना, उन सभी के ये लोग किसी भी प्रकार से सभी को ऐसे ट्रायड्स में फिट नहीं कर पाया डोबर्नियर। ठीक है, the important drawback of Dobereiner's classification was that all known elements could not be arranged in triads. अरे अगर कपड़े सारे अलमारी में जचेंगे ही नहीं तो फायदा क्या हुआ? यही हुआ इनके साथ, सारे एलिमेंट्स ट्रायड्स में फिल नहीं हो पाए और ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक साबित हुआ। बच्चों एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में ड्रॉबैक जरूर पूछे जाते हैं, सो प्लीज जिसने जो काम किया वो भी हमें जानना है, जो गलती की वो भी। ओके, सो डोबर्नियर के हमने अचीवमेंट जानी, अब हम लिमिटेशंस जान रहे हैं। पहला क्या था कि जितने सारे एलिमेंट्स प्रेजेंट थे ना उन सभी को वो अरेंज ही नहीं कर पाया। एक और भी था, एक और ड्रॉबैक ये था बच्चों दैट ही रिजेक्टेड, उसके जो ट्रायड्स उन्होंने जो बनाए ना वो रिजेक्ट हो गए थे क्योंकि गड़बड़ कर दी उसने। कैसे गड़बड़ की बताती हूँ मैं। देखिए आयरन, कोबाल्ट, निकल और ये जो इसने ट्रायड बनाने की कोशिश की ना, ये सारे ही इनके साथ ऐसा हो गया कि सब सक्सेसफुल नहीं हो पाए। ओके, देखिए also law of triads was rejected as some triads have nearly same atomic mass. अरे बात ही नहीं बनी, काफ़ी सारे एलिमेंट्स ऐसे भी थे जिनके एटॉमिक मास बिल्कुल सेम थे, फिर क्या ही एवरेज निकाले, क्या ही हम फाइंड कर पाएंगे। सो गड़बड़ हो गई। ठीक है, his classification of elements was not much successful.
सारे एलिमेंट्स अरेंज भी नहीं कर पाया और जो उसने कुछ किए वो भी गलत निकले क्योंकि एलिमेंट्स के एटॉमिक मासेस काफ़ी सिमिलर रहे। सो अब हम समझ गए कि डोबर्नियर के classification का जो फ़ायदा था उससे बड़ा उसका नुकसान था भाई। तो अब नुकसान था तो आगे कैसे करें, अब क्या करेंगे हम? अब एक और साइंटिस्ट आया, उसने बोला मैं बताऊंगा कि एलिमेंट्स को कैसे अरेंज किया जाए, क्योंकि हमारे, अ, डोबर्नियर के सारे ट्रायड्स फेल हो गए, तो अब सारे मतलब कौन से कौन से मैंने मेंशन किए सक्सेसफुल भी हुए हैं वो भी याद रखिएगा, ठीक है बच्चों। सो जो तीन ट्रायड्स मैंने बताए वो एग्जामिनेशन में भी आ सकते हैं, तो तीन ही वो कर पाया, बाकी सारे एलिमेंट्स को अरेंज नहीं कर पाया। तो अब बारी आई अगले साइंटिस्ट की जो है Newlands law of octaves. Newlands law of octaves, यहाँ पे क्या हुआ बता दूं आपको जल्दी से। चलिए फिर 1864 में, कब? 1864 में साइंटिस्ट का नाम सुन लीजिए, John Alexander Reina Newlands. Newlands याद रखिएगा बस, ठीक है। ये एक इंग्लिश साइंटिस्ट थे। इन्होंने क्या किया, एलिमेंट्स को अरेंज किया in order of increasing atomic masses, ठीक है। एटॉमिक मासेस के हिसाब से इंक्रीजिंग ऑर्डर में अरेंज कर दिया गया। तो फिर क्या हुआ, शुरू कहाँ से किया, खत्म कहाँ पे किया, टोटल कितने एलिमेंट्स थे, ये बात भी पता होनी बड़ी जरूरी है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स का। शुरू किया हाइड्रोजन से, कहाँ से शुरू किया? हाइड्रोजन से, और एंड किया फिफ्टी सिक्स्थ एलिमेंट थोरियम। अब आप बोलोगे मैम फिफ्टी सिक्स्थ, हाँ भाई तब तक सिर्फ फिफ्टी सिक्स एलिमेंट्स ही थे। कितने थे? फिफ्टी सिक्स। ये बात याद रखिएगा, Newlands law of octaves is valid for the fifty six elements only. तब जितने प्रेजेंट थे उस हिसाब से उन्होंने बनाए थे, ठीक है। एटॉमिक मास के हिसाब से लोएस्ट एटॉमिक मास किसका है? हाइड्रोजन का, ठीक है। हाइड्रोजन से शुरू किया और खत्म किया इन्होंने थोरियम पे। किस पे खत्म किया बच्चों? थोरियम पे। ओके, फिर क्या हुआ, आगे बात बनी कि नहीं, कैसे अरेंज किया इनको? बच्चों बड़ा इंटरेस्टिंग है ये, म्यूजिकल लोगों के लिए तो और भी इंटरेस्टिंग। आप सभी जानते होंगे म्यूजिक में नोट्स होते हैं, सात सुर होते हैं, राइट? सारे गा मा पा धा नी सा, है ना? सो वही नोट्स यहाँ पर यूज किए गए हैं। अभी बता देती हूँ कैसे। He found that the properties of the eighth element were similar to the properties of the first element. इसने क्या बोला, जो एट्थ एलिमेंट है, जो फर्स्ट एलिमेंट है ना, इन दोनों की प्रॉपर्टीज सेम होंगी। अब आप पूछोगे मैम कैसे, फर्स्ट और एट्थ ही क्यों, आठ नंबर ही क्यों चुना इसने? पता है क्यों चुना? इन्होंने म्यूजिकल स्केल लिया। क्या लिया? म्यूजिकल स्केल में ये फाउंड किया कि टोटल सात सुर होते हैं और जो आठवां सुर होता है वो रिपीट होता है, सा रे गा मा पा धा नी सा, फिर से सा आया ना। वही बात इसने कही कि सात एलिमेंट्स के बाद आठवां एलिमेंट होगा, उसकी प्रॉपर्टी सेम होगी as of the first element. तो इस हिसाब से इन्होंने ये classification किया। अब चलो देख लेते हैं अरेंजमेंट कैसे किया एलिमेंट्स का। देखिए जैसे कि मैंने आपको कहा सा रे गा मा पा दा नी, वापस आ गया हमारा सा। Hydrogen, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. तो ये कहना चाह रहा था hydrogen, fluorine, chlorine, cobalt and nickel, bromine, इन सभी के प्रॉपर्टी सेम है। ओके, देखिए lithium, sodium, potassium, copper, rubidium, इनकी प्रॉपर्टी सेम है। Okay, beryllium, magnesium, calcium, property same है। ये लॉजिक लगाया न्यूलैंड्स ने। किसने लगाया बच्चों? न्यूलैंड्स ने। तो इस लॉ के अनुसार यही बात फाइनल हुई कि when the elements are arranged in the order of increasing atomic masses, होगा क्या? पहला एलिमेंट और आठवां एलिमेंट की प्रॉपर्टी सेम होगी। देखिए the properties of the eighth element will be similar to that of the first element. क्यों? क्योंकि eighth note of an octave music, ये म्यूजिक वाला लॉजिक समझा दिया है। क्लियर है, इसमें कोई शक नहीं है। अब खास बात ये रही इस न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स की, वो ये है कि ये जो classification हुआ ये हुआ एटॉमिक मासेस के बेस पे, और एक एलिमेंट के बाद जब दूसरा एलिमेंट आया उसकी प्रॉपर्टी सेम थी, ये सही साबित हुआ और बहुत ही सही साबित हुआ। ओके बच्चों, थोड़ा सा मुझे जुकाम है, kindly manage with me. Okay so now अब ये बात अचीवमेंट हम समझ गए हैं। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और अब गलतियों को जानते हैं। और गलतियां खूब हुई, लिमिटेशंस, ड्रॉबैक्स, डीमेरिट्स, जो भी हम इन्हें कहेंगे, जल्दी से न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स की डीमेरिट्स हम जान लेते हैं। चलिए बच्चे, लेट्स बी क्विक। पहली चीज यहाँ पे आपको जो याद रखनी है, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में भी बड़ी ज़रूरी होने वाली है, कि ये जो सात सुरों का जो लॉजिक लगाकर आठवां सुर सेम रह गए लॉजिक लगाया न्यूलैंड्स ने, वो सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम तक ही चला। कहाँ तक चला? कैल्शियम तक। The law was applicable only up to the calcium. Calcium तक जो एलिमेंट्स आए वहां तक ये लॉ ठीक चल रहा था, उसके बाद बिगड़ गई कहानी। After calcium every eighth element do not possess the same properties of the first element. याद रहेगी ना ये बात? कैल्शियम तक ही ये पॉसिबल हुआ, एप्लीकेबल हुआ, उसके बाद प्रॉपर्टीज बदल गई। क्लियर? चलिए moving on to the next one. Newland assumed that only 56 elements existed in nature. Newland जी ने कहा कि सिर्फ 56 एलिमेंट्स ही हैं नेचर में। अरे ऐसे कैसे हो सकता है, हम सभी जानते हैं ना 118 एलिमेंट है, तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई, आगे जाके इतने एलिमेंट्स हुए उनका क्या करें फिर। तो ये प्रॉब्लम बड़ी सी हो गई क्योंकि उन प्रॉपर्टीज के साथ फिर उनको हम फिट नहीं कर पाए यहाँ पर लॉ ऑफ ऑक्टेव्स के हिसाब से। ठीक है, तो अब ये प्रॉब्लम हो गई। तो फिर मूविंग ऑन, एक प्रॉब्लम और हुई। न्यूलैंड्स ने एक बहुत बड़ी गलती कर दी, और वो गलती ये थी कि एलिमेंट्स को टेबल में फिट करने के चक्कर में उन्होंने क्या कर दिया, एक जगह पर दो एलिमेंट डाल दिए। He adjusted two elements together in one slot. बड़ी बेवकूफ़ी साबित हुई है, दो एलिमेंट एक जगह कैसे होंगे भाई, फिर तो बात ही नहीं बनेगी, हर एलिमेंट का यूनिक वैल्यू है, हाँ है ना। सो जब ऐसा हुआ, unlike elements having very different properties, और उन एलिमेंट्स के साथ किया जो बिल्कुल अलग अलग हैं। देखो Cobalt and nickel were put in the column of elements having fluorine, chlorine and bromine. क्या किया, कोबाल्ट और निकल को पता है जगह कहाँ दे दी, इनके साथ दे दी, फ्लोरिन, क्लोरिन, ब्रोमीन के साथ। और ये तो बिल्कुल ही अलग है, इनकी प्रॉपर्टीज बिल्कुल अलग है, जिस वजह से ये एक बहुत बड़ा लिमिटेशन साबित हुआ न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स का। याद रहेगा ना बच्चों, सेम स्लॉट में अगर दो आ जाएँगे तो बात कैसे बनेगी, तो याद रहेगी ये गलती न्यूलैंड की। चलिए बढ़िया है। एक और गलती बच्चों, तीन लिमिटेशन डिस्कस कर लिए हैं, अब ये आया चौथा, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। आयरन को हम सभी जानते हैं, है ना, एफ ई आयरन। आयरन की जो प्लेसमेंट है न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स के टेबल में वो बड़ी अजीबोगरीब है। क्यों? He place them with, actually उनकी जो प्रॉपर्टीज है कोबाल्ट और निकल जैसी है, पर उसकी जो प्लेसमेंट है वो बहुत दूर है कोबाल्ट और निकल से। देखिए टेबल में यहाँ पे कोबाल्ट और निकल है और आयरन ढूंढो कहाँ पे है, आयरन देखो कहाँ पे, कितनी अलग है, कितनी दूर है। सो ये बात ही नहीं बनी, ये एक बहुत बड़ी गलती साबित हुई। याद रहेगा आपको सभी को। चलिए न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स के अचीवमेंट्स हमने जाने, लिमिटेशंस और डीमेरिट्स भी हमने जान लिए। तो अब डोबर्नियर की कहानी समझ आई, न्यूलैंड्स की समझ आई, और हमने ये भी जाना कि गलतियाँ दोनों ने की थी। तो फिर आगे बात कैसे बनी? आगे आए one of the most important and reputated scientist. बच्चों, इससे पहले कि अगले साइंटिस्ट की बात करी जाए, उसकी classification of elements की बात की जाए, एक इंटरेस्टिंग फैक्ट जानना जरूरी है। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में इसमें सवाल जरूर आएगा बच्चों, ध्यान से सुनिए क्या है। एक सवाल पूछा जाएगा, डोबर्नियर के जो ट्रायड्स है वो क्या न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स के टेबल में है? बताइए है कि नहीं? बिल्कुल है। देखिए याद रखिएगा, Dobereiner's triads also exist in Newlands law of octaves. ये हमारे न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स में प्रेजेंट हैं। याद रहेगी ये बात बच्चों, एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। एग्जाम्पल जानना है तो जान लीजिए, लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये डोबर्नियर का ट्रायड है और ये तीनों एलिमेंट हमारे न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव्स में भी मौजूद है। याद रहेगा ये नोट पॉइंट। चलिए फिर जल्दी से पढ़ लेते हैं। One of the most important scientist जिसका जिक्र मैं कर रही थी, मेंडलीव, मेंडलीव्स periodic table. ये एक बहुत बड़ा रेवोल्यूशन साबित हुआ बच्चों। मेंडलीव ने जो अपना मॉडर्न periodic table है, जो हमारा फाइनल है, उसके काफ़ी नज़दीक ये पहुंचे। इनमें खामियां थी और इनमें अचीवमेंट्स भी बहुत सारी थी। डिटेल में जानना होगा इनके बारे में। तो चलिए फिर, मेंडलीव ने इतना बड़ा काम किया है तो कब किया, कैसे किया, कमियां क्या थी, जल्दी से जान लेते हैं।
बच्चों, न्यूलैंड का लॉ ऑफ ऑक्टेव तो हो गया रिजेक्ट। फिर क्या हुआ, जब वो रिजेक्ट हो गया और एलिमेंट्स आ गए, वहाँ तो 56 एलिमेंट्स की बात बनी थी, आगे और भी एलिमेंट्स आए, कैल्शियम पे वो रुक गए थे। तो नए नए तरीकों से साइंटिस्ट ने अपना अपना काम करना शुरू कर दिया और उन्होंने सर्च करने की कोशिश की एक ऐसे पैटर्न को जो कोरिलेट करे with the properties of elements with their atomic masses. Properties और एटॉमिक मासेस को रिलेट करके कैसे हम एलिमेंट्स को क्लासिफाई करें। तो यहाँ पर द मेन क्रेडिट जिसको मिलता है, the main credit for classifying the elements was given to Dmitri Mendeleev. Okay, बहुत बड़ा नाम है इनका, मेंडलीव याद रखिएगा। और he is a Russian chemist students. कहाँ से है ये? रशिया से है, एक रशियन केमिस्ट है ये। और इन्होंने अपना काम शुरुआत की थी जब 63 एलिमेंट्स वर नोन। कितने एलिमेंट्स? 63। ओके, तो फिर 63 एलिमेंट्स नोन थे, फिर भी मेंडलीव को हम एक बहुत बड़ा सक्सेसफुल अटेम्प्ट मानते हैं। क्यों मानते हैं अभी पता चल जाएगा आपको। इसीलिए क्योंकि जो मेंडलीव थे उन्होंने केमिकल प्रॉपर्टीज़ को, फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को एलिमेंट्स के गौर से देखा और सिर्फ फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के माध्यम से नहीं, केमिकल प्रॉपर्टीज़ में भी बहुत काम किया। केमिकल प्रॉपर्टीज़ में उन्होंने क्या चुना? He concentrated on the compounds formed with elements with oxygen and hydrogen. इन्होंने क्या किया, जो एलिमेंट्स है ना वो ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं तो क्या होता है, हाइड्रोजन से रिएक्ट करते हैं तो क्या होता है, उसको गौर से देखा, समझा और उनके रिएक्शन को जाना। और फिर सिर्फ यही नहीं, the formula of oxides and hydrides of the elements were treated as basic properties for classification. ये बेसिक प्रॉपर्टीज साबित हुए classification की। ये बात बहुत कम लोगों को पता है, सभी लोग इसको रट के आगे बढ़ जाते हैं। बच्चों it's very important. Chemical properties में क्या क्या उसने ध्यान दिया, एलिमेंट्स के ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करने पर जो ऑक्साइड्स और हाइड्राइड्स आए वही बेसिक केमिकल प्रॉपर्टीज साबित हुई classification of elements में। याद रखिएगा ये बात। ऑन दिस बेसिस, इस बेसिस पे उन्होंने ऑब्जर्व किया और एलिमेंट्स को प्लेस किया टेबल में। ठीक है, मेंडलीव ने इसी बेसिस पे एक लॉ बनाया। क्या बनाया? लॉ बनाया, मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ। क्या नाम दिया इसको बच्चों? मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ। इस लॉ की स्टेटमेंट बड़ी जरूरी है, एग्जामिनेशन में भी बहुत चांसेस है इसके पूछने के कि मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ क्या है। ध्यान रखिएगा, गौर से नोट कर लीजिए Mendeleev's periodic law. According to Mendeleev's periodic law, the properties of elements are the periodic functions of their atomic masses. गौर से समझिए और सुनिए, the properties of elements are the periodic functions of their atomic masses. Periodic क्या होता है भाई? पीरियड बेटा रेगुलर इंटरवल में जब कोई चीज होती है ना, ठीक है, उस रेगुलर इंटरवल के हिसाब से उनके एटॉमिक मासेस से रिलेट करके ये मॉडर्न मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ बना। क्या बना? मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ। अब ध्यान रखिएगा, जैसे मैंने कहा मॉडर्न पीरियोडिक, बच्चों जैसे मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ है ना, वैसे ही आगे जाके मॉडर्न पीरियोडिक लॉ भी सीखेंगे और कंफ्यूज नहीं होना है आपको। मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ अलग है और मॉडर्न पीरियोडिक लॉ अलग है। क्या अलग है, जब हम मॉडर्न periodic table जानेंगे तब मैं आपको बताऊंगी। अभी के लिए you guys should know what is Mendeleev's periodic law. बच्चों ये चैप्टर है थोड़ा थियोरेटिकल पर काम का बड़ा है। इसमें जो चीजें सीखेंगे वो केमिस्ट्री का बेस बनकर आगे काम आएंगी, ठीक है। तो इन साइंटिस्ट के नाम सुन के घबराना नहीं है, इनके काम जानो, इनसे दोस्ती करो, इनको समझ लो, फिर देखना ये चैप्टर कितना आसान लगता है, ठीक है। इनका नाम, इनका काम, किस साल में इन्होंने किया, क्या इनके अचीवमेंट्स थे, क्या इनके ड्रॉबैक्स थे, ये हमें जानना है, ठीक है। दो साइंटिस्ट का काम हमने कर दिया है, अब बारी मेंडलीव की है, तो मेंडलीव्स पीरियोडिक लॉ भी हमने जान लिया है। और बच्चों यहीं से पीरियोडिसिटी ऑफ प्रॉपर्टीज को भी जाना गया। पीरियोडिक प्रॉपर्टीज, ये पीरियोडिक प्रॉपर्टीज नाम का पूरा बड़ा चैप्टर आगे आने वाला है आप लोगों के, तब आप सीखोगे इसके बारे में, ठीक है। अभी के लिए पीरियोडिसिटी क्या होती है मैं आपको बता देती हूँ। When elements are arranged in order of their increasing atomic masses, element with similar properties are repeated after certain regular intervals. This repetition of properties of elements at certain regular intervals is called as periodicity. अरे सुन के घबरा गए, इतना बड़ा डेफिनेशन देख के डर गए। अरे बहुत आसान है। जैसे क्लास में शेड्यूल बनता है, टाइम टेबल बनता है, ये क्लास तब आएगी, ये क्लास तब आएगी, पीरियड्स बनते हैं, हाँ या ना, रेगुलर इंटरवल्स ऑफ टाइम में वही काम यहाँ हुआ है। उन्हीं प्रॉपर्टीज को हम कहेंगे पीरियोडिक प्रॉपर्टीज। क्या कहेंगे? पीरियोडिसिटी ऑफ प्रॉपर्टीज। क्लियर है बच्चों? चलिए फिर मेंडलीव्स की खासियत जान लेते हैं। ओके, मेंडलीव ने कितने एलिमेंट्स के साथ काम किया? 63 नॉन एलिमेंट्स थे, उनके बारे में इसने काम किया। और याद रखिएगा उनको कैसे अरेंज किया? Increasing order of their atomic masses. कैसे अरेंज किया बच्चा? On the increasing order of atomic masses. Clear है ये बात? अब जब अरेंज किया, जैसे हमारे घर में अलमारी होती है, रैक्स होते हैं, वैसे ही इसके टेबल में कितने रैक्स थे, ये बात जानना जरूरी है, ठीक है। The table contained vertical column called groups. तो वर्टिकल कॉलम को क्या नाम दिया गया? ग्रुप नाम दे दिया गया। और फिर हॉरिजॉन्टल को नाम दिया गया पीरियड्स, ठीक है। वर्टिकल हो गए हमारे ग्रुप्स और हॉरिजॉन्टल हो गए पीरियड्स। याद रहेगी ये बात, कोई दिक्कत नहीं। ऐसे पीरियड्स आ जाएंगे और वर्टिकली ग्रुप्स आ जाएंगे, ठीक है। चिंता मत कीजिए, टेबल देखोगे तो समझ जाओगे। और एक बात याद रखिएगा, ग्रुप 8 के अलावा except group 8 each group is subdivided into 2 sub groups A and B, ठीक है।
ये सब सुन के धीरे धीरे सिंक इन होगा आपके, प्रॉपरली टेंशन मत लीजिएगा। ओके, चलिए फिर जल्दी से आगे बढ़ते हैं। और कुछ खास कैरेक्टरिस्टिक्स है। Period 4, 5 and 6 are divided into sub series. Okay, इन सभी पीरियड्स को डिवाइड भी कर रखा है। Okay, periods of elements in a particular period show regular gradation. ये बड़ी खास बात है। पीरियड में क्या होगा, शुरू से लेके एंड तक एक रेगुलर ग्रेडेशन मेंटेन किया जाएगा। जैसे कि कुछ या तो इंक्रीज हो रहा है या फिर डिक्रीज हो रहा है, रेगुलर ग्रेडेशन में बात बनेगी। देखिए, increase to decrease from left to right, बढ़ना उतरना लेफ्ट से राइट तक ये चलता रहेगा। डिटेल में जानेंगे इसके बारे में। All the elements in a particular group have similar properties, ये तो सिंपल सी बात है, सिमिलर प्रॉपर्टीज है तभी इनको हमने अरेंज कर रखा है ना यहाँ पर, ठीक है। They show regular gradation with physical and chemical properties, इनके प्रॉपर्टीज के हिसाब से इनको अरेंज कर दिया है। ये खास बात है मेंडलीव्स periodic table की। अब बहुत ध्यान से मेंडलीव periodic table अपने को समझना है बच्चों, सिस्टमैटिक स्टडी की गई है, बहुत खास बात है, बहुत सारी अचीवमेंट्स है हमारे मेंडलीव्स periodic table की, बड़े-बड़े काम किए हैं इन्होंने, ठीक है। क्या किया, इंक्रीजिंग एटॉमिक मासेस में अरेंज किया एंड ये जो ग्रुपिंग थी उनकी प्रॉपर्टी सिमिलर थी। ओके बच्चों, ग्रुप क्या होता है, पीरियड क्या होता है, आप सभी को क्लैरिटी है, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं है ना बच्चों। कैसे याद रखें बता देती हूँ। ग्रुप्स, ठीक है, ग्रुप्स बच्चों ऐसे हमारे कितने सारे ग्रुप्स आ जाएँगे, ओके, और फिर पीरियड्स आ जाएँगे। क्लास में पीरियड्स होते हैं, टाइम टेबल बनाते हैं कि नहीं हम, उस हिसाब से आप वो याद रख लीजिएगा। ओके, चलिए फिर आगे बढ़ जाइए। अब बच्चों हमारे जो मेंडलीव्स की टेबल की खास बात यह है कि उन्होंने कुछ करेक्शंस भी किए। किसके करेक्शन किए? एटॉमिक मासेस के। कैसे? उन्होंने क्या किया, गलतियां नजर आई उन्हें, he could predict the errors, so उन्होंने उन एरर्स को समझा और उनको पोजीशन जो टेबल में थी उसके हिसाब से देखकर उनको करेक्ट भी किया। Atomic masses of the certain elements are corrected. आप बोलोगे अच्छा बताओ कौन सा एलिमेंट है जिसका एटॉमिक मास करेक्ट किया है? किया है बच्चों बोरॉन का। किसका? बोरॉन का। थर्टी सॉरी बेरिलियम का बच्चों, याद रखिएगा बेरिलियम का। वंस अगेन बेरिलियम का एटॉमिक मास चेंज किया गया फ्रॉम 13.5 टू 9। ओके, 13.5 से लेके 9 तक करेक्ट कर दिया गया था। ये काम किया मेंडलीव ने, एटॉमिक मास को करेक्ट किया और फिर prediction of the properties of undiscovered elements. Mendeleev ने सिर्फ और सिर्फ एक टेबल ही डिजाइन नहीं किया था, बल्कि फ्यूचर भी प्रेडिक्ट कर दिया था। जो एलिमेंट्स मिले भी नहीं थे उनके बारे में इन्होंने कहा और भी एलिमेंट्स आएँगे। प्रिडिक्ट किया उन्होंने कि अनडिस्कवर्ड एलिमेंट्स के बारे में भी, कौन से कौन से एलिमेंट्स थे जो अनडिस्कवर्ड थे, उन्होंने नाम भी दिया। देखो बच्चों, एका बोरॉन, एका एल्यूमिनियम, एका silicon, examination point of view में बहुत ज़रूरी है। इनके नाम आगे जाके क्या बने ये भी जानना ज़रूरी है, ठीक है।
बहुत ज़रूरी है। एका सिलिकॉन, उसके बाद में जर्मेनियम, ओके। सो ये एलिमेंट्स के नाम जो मेंशन्ड है ये आपको पता होने चाहिए। फॉर एग्जाम्पल जो नाम दोबारा बता दूं मैं, scandium, gallium and germanium were not known at that time. Chance ही नहीं था, इनके बारे में कोई जानकारी नहीं थी। किनके बारे में? स्कैंडियम, गैलियम और जर्मेनियम। कोई जानकारी ना होने के बावजूद भी उन्होंने नाम रखा और बोला कि ऐसे एलिमेंट्स आपको आगे जाके मिलेंगे, एका बोरॉन, एका एल्यूमिनियम, एका सिलिकॉन, ठीक है, स्कैंडियम, गैलियम और हमारा जर्मेनियम। कैसे याद रखने अपने को? एका बोरॉन, एग्जाम में पूछेंगे बच्चों, ये दिमाग में फीड कर लो। एका बोरॉन के बाद एका एल्यूमिनियम और फिर आएगा हमारा एका सिलिकॉन। ओके, इनका नाम बाद में क्या रखा गया बताइए जरा, ठीक है। बोरॉन के बाद स्कैंडियम नाम रखा गया, इसका क्या नाम रखा गया? स्कैंडियम। और फिर एल्यूमिनियम के बाद ये जो एलिमेंट आया है ये बच्चों है गैलियम, और फिर एकोसिलिकॉन बन गया germanium. Please remember these, examination point of view में ये बड़े ज़रूरी सवाल होने वाले हैं। क्लियर है बच्चों? And I hope examination point of view में जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में भी आ सकते हैं, ये पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए हैं। ओके, मेंडलीव की एक और खास बात थी बच्चों, नोबल गैसेस की पोजीशन भी उन्होंने बता दी थी, जबकि नोबल गैसेस प्रेजेंट नहीं थे, दे वर नॉट नोन, बट फिर भी periodic table में इसको जगह मिली। These gases were discovered much later around the year 1900। देखो कितना पहले ही मेंडलीव ने बता दिया था कि ये होंगे। अनरिएक्टिव और इनर्ट गैसेस कहते हैं हम नोबल गैसेस को, and they are present in extremely low concentration in the atmosphere. In gases को प्रेडिक्ट किया गया और ये बाद में जब डिस्कवर हुए, जो प्लेस इन्होंने छोड़ी थी, they could be placed in a separate group called zero group. कौन सा ग्रुप? जीरो ग्रुप में अलग से इनको सेपरेट ग्रुप में बना दिया without disturbing the original Mendeleev table. ठीक है, उन्होंने ये बात प्रेडिक्ट कर दी थी। टेबल उनका था, आगे जीरो ग्रुप में अलग से इनको अरेंज कर दिया गया था। क्लियर है बच्चों, ये बात हम समझ गए हैं। सो मेंडलीव के लिमिटेशंस जानने भी बड़े जरूरी हैं। आपने फायदे जान लिए हैं, अब लास्ट पॉइंट है बच्चों इसका लिमिटेशन समझ लेते हैं जल्दी से। क्लियर स्टूडेंट्स? देखिएगा जरूरी बड़े हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में भी। आपको 4 नंबर का सवाल पूछा जा सकता है, what are the limitations of Mendeleev periodic table. तो तैयार हो इस सवाल के जवाब को ढूंढने के लिए। चलिए फिर, पोजीशन ऑफ हाइड्रोजन, बड़ी खास बात है ये। यहां पर इस टेबल में हाइड्रोजन की सही पोजीशन नहीं मिल पाई। A correct position could not be assigned to hydrogen in this periodic table. ये एक बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ी गलती एक तरीके से, एक ड्रॉबैक हम कह सकते हैं जो फायदे में नहीं रहा मेंडलीव के। ठीक है, नेक्स्ट, आइसोटोप्स की पोजीशन भी कुड नॉट बी एक्सप्लेन्ड। आपने नाइन्थ में आइसोटोप्स आइसोबार सीखे थे ना, ये आइसोटोप्स की जगह भी नहीं बता पाया ये टेबल। और एक लिमिटेशन भी था, Inverted pair of elements, जो एलिमेंट्स के इन्वर्टेड पेयर्स थे वो भी हो गया, उसके बारे में भी पता होना चाहिए आपको। एंड एक और गलती, wrong order of atomic masses of some elements could not be explained. कहीं कहीं जो गलतियां हो गई फिर उसको एक्सप्लेन भी नहीं कर पाए एटॉमिक मासेस की। ठीक है बच्चों, आई होप ये जो इन्वर्टेड पेयर ऑफ एलिमेंट्स है इनके बारे में आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, कोई भी लिमिटेशन को समझने के लिए उसकी बारीकियों में जाना होगा। एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में जो बेसिक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जो आपको इजी लगे, जो आपको याद रहें, वो आपको याद करके लिखना होगा। बहुत ज़रूरी है बच्चों ये जो हमारे ये तीनों साइंटिस्ट के जो काम है इनको प्रॉपरली अगर आपने समझ लिया है तो मेरा दिया हुआ होमवर्क आराम से कर जाओगे बच्चों। आप प्रॉपरली टेक्स्ट बुक में एक एक बात को जो दे रखा है उसको पढ़िए। And I hope after seeing this lecture it is going to be very easy for you. करना क्या है, साइंटिस्ट का नाम, कब किया, क्या किया, अच्छा क्या था, गड़बड़ क्या हुई, बस अच्छे को हम कहेंगे अचीवमेंट्स, ओके, और जो गलतियां हुई, लिमिटेशंस, ड्रॉबैक्स, डीमेरिट्स, कोई भी नाम दो, बात वही है। इन सभी के बारे में जानने के बाद फिर आप मेरा दिया हुआ होमवर्क अच्छे से कर पाओगे। आज का होमवर्क थोड़ा बड़ा है बच्चों, total there are twelve questions in the homework. दस सवालों के जवाब आपको देने हैं। टेलीग्राम ग्रुप आपको पता ही है, कोई डाउट्स हो, कोई दिक्कत हो तो आप उसमें पूछ सकते हो। I am always there to help you students, and most importantly I am going to give you a little time now. Questions को ध्यान से देख लीजिएगा, बहुत आसान है। सभी Dobereiner's triads, Newlands law of octaves और मेंडलीव्स periodic table के ऊपर ही बेस्ड हैं। ठीक है बच्चों, एग्जामिनेशन में जो आ सकते हैं उस हिसाब से आपको ये सवाल दिए गए हैं। ओके, इन दस सवालों के जवाब आप दीजिएगा, आपको पूरा जो अभी तक पढ़ा है वो समझ आया कि नहीं पता चल जाएगा। So students, I hope you had fun in today's class. हाँ, लेसन थोड़ा लेंदी भी है, थियोरेटिकल भी है, चीज़ें भी बड़ी याद रखनी है, पर फिर भी जो चीज़ ज़रूरी है वो हम कर दिखाएंगे बच्चों, हाँ या ना? So all of us together are going to make it big and this chapter को आराम से डिटेल में समझिएगा, थोड़ा वक्त लगाइए थियरी को समझने के लिए और फिर याद भी करना पड़ेगा। ठीक है बच्चों, तीनों साइंटिस्ट क्या नाम थे? Dobereiner's, Newlands and then Mendeleev. इन तीनों के काम आपको समझना है, इनकी गलतियों को याद रखना है और एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू में सवालों को कर पाना है। सो, आज के लिए बस इतना ही। Take care all of you, thank you so much, see you soon and I am here with you. Periodic classification भी और कार्बन कंपाउंड्स भी, दोनों ही जल्दी कंप्लीट हो जाइएगा, चिंता मत कीजिए आप। Take care all of you, thank you so much.
पढ़ाई करते रहें। All the very best.